हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और मेरे क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम बिहार करेंट अफेयर वार्षिकांक एडुटेरिया का न्यू बुक में दिया गया Practice Set 03 को सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, बिहार लघु उद्यमी योजना के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? आवेदक की न्यूनतम उम्र सीमा 18 वर्ष से लेकर अधिकतम 50 वर्ष के बीच होनी चाहिए। इस योजना का लाभ प्राप्त करने के लिए आवेदक की पूरे परिवार की मासिक आय 6000 से अधिक नहीं होनी चाहिए। इस योजना का लाभ गरीब परिवार की किसी एक सदस्य को ही मिलेगा, जिसके अंतर्गत उन्हें 2 लाख रुपए की राशि दी जाएगी, जिसे वापस नहीं चुकाना होगा। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी कथन सत्य है। Option D right answer. दूसरा सवाल है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 19 जून को प्राचीन नालंदा यूनिवर्सिटी नालंदा विश्वविद्यालय के नए परिसर का उद्घाटन किया। इस विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? कुमार गुप्त प्रथम, कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल की बैठक में पटना के अतिरिक्त बिहार के किन शहरों में मेट्रो परियोजना को शुरू करने का फैसला लिया गया? मुजफ्फरपुर, गया, भागलपुर, दरभंगा। ऑप्शन ई उपयुक्त सभी जिलों पर। Option E right answer. निम्नलिखित में से बिहार के किस जिले में देश का दूसरा और बिहार का पहला विश्व तृतीय बर्ड म्यूजियम बनाया जाएगा? जमुई जिले में। निम्नलिखित में से किसे किस जिले में 16 से 18 जून तक 3 दिवसीय मिलेट्स महोत्सव का आयोजन किया गया? पटना जिले में। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किस जिले के वाल्मीकि नगर में 106 करोड़ रुपए की लागत से निर्मित इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर और अतिथि परिषद का लोकार्पण किया? पश्चिम चंपारण जिले में। सीमेंट समूह के द्वारा बिहार के पहले ह्यूमनॉइड रोबोट का उद्घाटन आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर शरद कुमार यादव द्वारा किया गया, सुमेध समूह के द्वारा।
छात्र छात्राओं को तैराकी में भी दक्ष बनाने के लिए किस राज्य ने सरकारी स्कूलों, खासकर बाढ़ प्रभावित जिलों के विद्यालयों में तरनताल यानी स्विमिंग पूल बनाने का निर्णय लिया? बिहार राज्य ने। Bihar smart prepaid meter installation के मामले में पूरे देश में किस स्थान पर है? Bihar smart prepaid meter installation के मामले में देश में किस स्थान पर है? पहले स्थान पर। निम्नलिखित में से किस देश की सरकार के कला, संस्कृति एवं विरासत मंत्रालय द्वारा 6 मई से 8 मई तक तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय भोजपुरी महोत्सव का आयोजन किया गया? मॉरिशस देश। हाल ही में पिछले 50 वर्षों में अंडर 20 भारतीय महिला वॉलीबॉल टीम में शामिल होने वाली बिहार की पहली महिला खिलाड़ी कौन बन गई? खुशी कुमारी। भारतीय जनता पार्टी भाजपा के वरिष्ठ नेता और बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी का 13 मई 2024 को बहत्तर वर्ष की आयु में दिल्ली में निधन हो गया। उनके संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? उन्होंने बिहार सरकार में वित्त मंत्री के रूप में 11 बार बजट पेश किया था। यह एक रिकॉर्ड है। उन्नीस सौ छियानवे से 2004 तक वह राज्य विधानसभा में विपक्ष के नेता थे। वर्ष 2005 में बिहार में एनडीए की सरकार बनी, तब वे बिहार के तीसरे उप मुख्यमंत्री बने। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी कथन सत्य है। Option D right answer. Delhi में संपन्न राष्ट्रीय स्तरीय कौशल प्रतियोगिता इंडिया स्किल 2023-24 में बिहार के कितने प्रतिभागियों ने स्वर्ण पदक जीता? बिहार के तीन प्रतिभागियों ने स्वर्ण पदक जीता। बिहार के किस शतरंज खिलाड़ी को इंटरनेशनल चेस फेडरेशन द्वारा कैंडिडेट मास्टर 2024 का टाइटल दिया गया? रेयान मोहम्मद। रेयान मोहम्मद को इंटरनेशनल चेस फेडरेशन द्वारा कैंडिडेट मास्टर 2024 का टाइटल दिया गया है।
निम्नलिखित में से किस राज्य के पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन विभाग के सचिव ने ऊर्जा के नवीकरणीय स्रोतों को बढ़ावा देने के लिए भारत व राज्य दोनों में की गई पहलों के बारे में वैश्विक जागरूकता बढ़ाने हेतु इंडोनेशिया के जकार्ता फ्यूचर्स फोरम को संबोधित किया? बिहार राज्य के पर्यावरण, बिहार राज्य के। Lancet Regional Health South East Asia journal में प्रकाशित नए शोध के अनुसार बिहार की शराब प्रतिबंध से दैनिक और साप्ताहिक खपत से जुड़े हुए 2.4 मिलियन मामलों को नियंत्रण किया गया। बिहार में शराबबंदी किस वर्ष लागू की गई थी? वर्ष 2016 में। हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने बिहार के प्रमुख व्यक्तियों को नागरिक अलंकरण समारोह में पद्मश्री से सम्मानित किया। निम्नलिखित में इनमें कौन शामिल है? अशोक कुमार विश्वास, सुरेंद्र किशोर, पंडित राम कुमार मल्लिक। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी को सम्मानित किया गया। Option D right answer. Bihar का पहला स्टोमा क्लिनिक कहाँ खोला गया है? बिहार का पहला स्टोमा क्लिनिक कहाँ खोला गया है? IGIMS Patna में खोला गया। निम्नलिखित में से कौन सा देश का पहला राज्य है? निम्नलिखित में से कौन सा देश का पहला राज्य है जिसने राज्य के लिए क्लाइमेट रेजिलिएंट और लो कार्बन डेवलपमेंट पाथवे विकसित किया है? बिहार राज्य। बिहार के किस जिले के खोकनाहा गांव के निवासियों के निवासियों ने कोसी नदी से उनके दुखों को कम करने के लिए सरकार की पहल की कमी के कारण लोकसभा चुनाव 2024 का बहिष्कार किया? सुपौल जिले के। पटना हाईकोर्ट ने अदालती आदेश का पालन नहीं करने पर नाराजगी जाहिर करते हुए किस विश्वविद्यालय पर 10 लाख रुपए का अर्थदंड लगाया है? वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय। बिहार के सरकारी स्कूलों में किस कक्षा के बच्चों को प्रत्येक मंगलवार को 100 ml दूध मिलेगा? एक से पाँच तक। बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण बाढ़, भूकंप, लू, शीतलहर व वज्रपात जैसी आपदाओं के सटीक पूर्वानुमान के लिए निम्नलिखित में किसके साथ मिलकर काम करेगा? इसरो के साथ।
हाल ही में बिहार के प्रसिद्ध व्यक्ति कमलकांत झा का निधन हो गया। उनका संबंध किस क्षेत्र से था? साहित्य क्षेत्र से। हाल ही में बंगाल की खाड़ी में चक्रवाती तूफान जिसका असर मुख्य रूप से बिहार के उत्तरी भागों में देखने को मिला, इसका नाम क्या था? रेमल। निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रपति पुलिस पदक से सम्मानित किया गया? Sanjay Singh, Rajesh Kumar Sharma. Option C A और बी दोनों को सम्मानित किया गया। Option C right answer. मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कितनी बार विधान परिषद के सदस्य बने? चार बार। चार बार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार विधान परिषद के सदस्य बने। खोकनाहा गांव के निवासियों ने किन चुनावों का बहिष्कार किया है? 2019 लोकसभा, 2019 विधानसभा और 2024 लोकसभा चुनाव। The Lancet Regional Health South East Asia journal में प्रकाशित अध्ययन के अनुसार बिहार में शराब पर प्रतिबंध लगाने से कुल कितने घरेलू हिंसा के मामले को रोका गया था? दो दशमलव एक बिलियन मामले। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। गोदावरी दत्त को 2019 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। गोदावरी दत्त को 2006 में शिल्प गुरु सम्मान दिया गया था। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन सी एक और दो दोनों कथन सत्य है, सही है। Option C right answer. Sushil Modi को पहली बार किस निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा के लिए चुना गया था? 2004 में भागलपुर से। आईआईटी पटना की टाइम्स यंग यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में कौन सा रैंक हासिल किया? 117वां रैंक हासिल किया। मध्याह्न भोजन योजना के तहत कक्षा 6 से 8 के बच्चों को हर मंगलवार को कितने ग्राम गर्म दूध दिया जाएगा? 150 ग्राम। निम्नलिखित में से कौन से व्यक्ति बिहार में हिंदी चिकित्सा शिक्षा को सुविधाजनक बनाने के लिए गठित तीन संसदीय टीम का सदस्य नहीं है? निम्नलिखित में से कौन से व्यक्ति बिहार में हिंदी चिकित्सा शिक्षा को सुविधाजनक बनाने के लिए गठित तीन सदस्यीय टीम का सदस्य नहीं है? डॉक्टर रमेश वर्मा।
कौन सी संस्था जो बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के साथ नदी व्यवहार और बाढ़ पूर्वानुमान का अध्ययन करने के लिए सहयोग करेगी? इसरो संस्था। किस राज्य के बाद बिहार हिंदी में मेडिकल की पढ़ाई कराने वाला दूसरा राज्य बनेगा? किस राज्य के बाद बिहार हिंदी में मेडिकल की पढ़ाई कराने वाला दूसरा राज्य बनेगा? मध्य प्रदेश राज्य के बाद। डॉक्टर कमलकांत झा को 2020 में साहित्य अकादमी पुरस्कार किस कहानी संग्रह के लिए मिला? गाछ रूसल अछि। किस संस्था ने पटना महिला कॉलेज को तीन दशमलव इक्यावन सी जी पी ए के साथ ए प्लस प्लस ग्रेड दिया? राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद N A A C. Forbes under thirty Asia सूची में मुजफ्फरपुर की सपना सिन्हा को क्यों शामिल किया गया? मस्तिष्क और संज्ञानात्मक विज्ञान पर उनके अनुसंधान के लिए शामिल किया गया। डॉक्टर कमलकांत झा ने पुरस्कार विजेता कहानी संग्रह किस भाषा में लिखी है? मैथिली भाषा में लिखी है। अर्थ व सांख्यिकी निदेशालय के द्वितीय अग्रिम अनुमान के अनुसार 2023-24 में खराब मानसून के बाद भी बिहार में रिकॉर्ड खाद्यान्न उत्पादन का अनुमान कितना है? एक सौ नब्बे दशमलव सड़सठ लाख टन है। सोलर लाइट लगाने में बिहार का कौन सा जिला सबसे अव्वल है? बेगूसराय जिला। बेगूसराय जिला सोलर लाइट लगाने में बिहार का सबसे अव्वल जिला है। मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना की अवधि किस वर्ष तक विस्तारित की गई है? वर्ष 2025 से 26 तक। राष्ट्रीय दिव्यांग टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट में बिहार की टीम ने कौन सा स्थान प्राप्त किया? चौथा स्थान प्राप्त किया। बिहार के बोधगया में 25 दिनों के लिए विशेष योग अभ्यास कार्यक्रम कब से प्रारंभ किया गया? 27 मई 2024 से। कौन सा कॉलेज एनएएसी द्वारा ए प्लस प्लस ग्रेडिंग पाने वाला बिहार का पहला कॉलेज बन गया है? Patna women's college. Bihar से राज्यसभा के लिए निर्विरोध निर्वाचित हुए हैं Upendra Kushwaha, Manan Kumar Mishra. Option C, A और बी दोनों।
ब्राजील में आयोजित खगोल विज्ञान प्रतियोगिता में बिहार के किस प्रतिभागी को रजत पदक मिला? पाणिनि को रजत पदक मिला है। निम्नलिखित में से कौन बिहार व देश के पहले डिजिटल भिखारी के रूप में पूरे भारत में प्रसिद्ध थे, जिनका हाल ही में निधन हुआ है? राजू प्रसाद। बिहार राज्य के हरित आवरण और पर्यावरण संतुलन को बढ़ावा के लिए किस वर्ष तक पाँच करोड़ पौधे लगाए जाएंगे? बिहार राज्य के हरित आवरण और पर्यावरण संतुलन को बढ़ाने के लिए किस वर्ष तक पाँच करोड़ पौधे लगाए जाएंगे? वर्ष 2025 तक। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। क्लास अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, thank you.